Hello doctor family, welcome back to the channel. So आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं Hyundai venue का। आप पीछे गाड़ी देख सकते हैं, बहुत ही अमेजिंग गाड़ी है एंड सब फोर मीटर SUV पूरे सेगमेंट की one of the best car लगती है मुझे। सबसे ज़्यादा सॉर्टेड एंड सिंपल इंटीरियर है इस गाड़ी के। सो, आज हम इस गाड़ी का वॉक अराउंड रिव्यू करने वाले हैं। सो, चलते हैं हमारी वीडियो की तरफ। So let's keep going.
I'm in California where it never rains. You and I were fighting and I needed space. Every day is sunny, oh that's what they say. Since I landed here, it's raining every day. You and I are stormy too. Wonder if I'm good for you. Are we ignoring the truth?
So video को स्टार्ट करने से पहले आपको गाड़ी की कुछ डिटेल्स देना चाहूँगा मैं। सो, ये जो आप मेरे सामने गाड़ी देख रहे हैं ये है Hyundai venue. इस गाड़ी का आप top of the line model देख रहे हैं, ये आपका रहने वाला है एस एक्स ऑप्शनल। इस गाड़ी में आपको total E, E plus, S, S plus, S X, S X plus and S X optional, ये सारे मॉडल्स आते हैं फ्रॉम बेस टू टॉप। ये top of the line model है एस एक्स ऑप्शनल। एंड ये जो आप पर्टिकुलर गाड़ी देख रहे हैं ये डीजल में खड़ी है। इसमें आता है आपको 1.5 लीटर का डीजल इंजन जो प्रोड्यूस करता है 99 B H P of power and 200 newton metre of torque. इस गाड़ी में आपको 21 के एम पी एल का माइलेज क्लेम करती है Hyundai एंड वो जेन्युइनली है क्योंकि ये गाड़ी मैं ओन करता हूँ तो I know what is the statistics of this car. So अब मैं चलता हूँ गाड़ी के फ्रंट लुक की तरफ। सो यहाँ पे आपको सबसे पहले Hyundai की बैजिंग मिल जाएगी, आपको Hyundai की सिग्नेचर ग्रिल मिल जाती है, यहाँ कैस्केडिंग ग्रिल डिजाइन में आती है आपको। एंड यहाँ पे आप प्लस क्रोम पैटर्न देख सकते हैं पूरी ग्रिल पे, तो काफ़ी अच्छा लुक देती है ग्रिल इस गाड़ी को, एक अपीलिंग बिग लुक देती है आगे से। नीचे की मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको एक ग्रे कलर की स्कर्ट प्लेट्स मिल जाती है फॉर बम्पर सेफ्टी। सो ये भी एक काफ़ी अच्छी चीज़ है। चलता हूँ मैं गाड़ी के हेडलैम्प सेटअप की तरफ से। जो Venue का हेडलैम्प सेटअप है ना, जब ये गाड़ी लॉन्च हुई थी तो काफ़ी हाइप में चला गया था एंड काफ़ी इंटरेस्टिंग सा भी हेडलैम्प सेटअप है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको ऊपर इंडिकेटर मिल जाते हैं। तो ये एक नॉर्मल हेलोजन इंडिकेटर है, एलईडी नहीं दिया हुआ है। एलईडी देते तो ज़्यादा बेटर लगती, बट ठीक है। यहाँ पे नीचे आपको ये जो पूरा आप देख रहे हैं एक रिंग टाइप की, तो ये इस गाड़ी का डीआरएल है, काफ़ी सुंदर लगता है जब जलते हैं। यहाँ पे आपको एक प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिल जाता है जो येलो लाइट है। सो यहाँ पे आपको व्हाइट लाइट नहीं मिलती है even on the top of the line model. यहाँ पे आपको कॉर्नरिंग लैम्प का फंक्शन मिल जाता है, तो ये मुझे काफ़ी अच्छी चीज़ लगी। नीचे यहाँ पे आपको आपके फॉग लैम्प्स मिल जाएंगे जो अगेन प्रोजेक्टर हैं, बट अगेन ये भी येलो लाइट में आते हैं। और ये है आपका पूरा Venue का फ्रंट लुक। गाड़ी काफ़ी बॉक्सी लगती है, तो एक प्रॉपर SUV स्टैंड देती है आपको। जब आप Venue का फ्रंट लुक से देखोगे तो क्रेटा की छोटी बहन दिखती है गाड़ी एक तरीके से। चलते हैं गाड़ी के साइड प्रोफाइल पे। तो गाड़ी का जो साइड प्रोफाइल है वो काफ़ी ज़्यादा अपीलिंग है, स्टैंड उसका काफ़ी अच्छा है, स्टनिंग डिज़ाइन है। ऊपर आप देख सकते हैं आपको रूफ रेल्स मिल जाते हैं गाड़ी में। सो एक प्रॉपर SUV स्टैंड देता है। यहाँ पे आपको क्रोम डोर हैंडल्स मिल जाते हैं, बिग विंडोज मिल जाती है एंड इवन आपको एक सिंगल टच इलेक्ट्रिक सनरूफ भी मिल जाता है गाड़ी के साथ। सो गाड़ी साइड लुक से बहुत ज़्यादा प्रीमियम लगती है। यहाँ पे आपको नीचे ब्लैक कलर की स्कर्ट प्लेट मिल जाती है।
गाड़ी के अगर व्हील की बात कर लूँ तो यहाँ पे आपको 16 इंच के डायमंड कट अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं, जिसका साइज़ है two one five sixty R sixteen. And जो डिज़ाइन है अलॉय व्हील्स का वो काफ़ी यूनिक और काफ़ी सही दिखता है साइड से। सो, यहाँ पे अगर मैं ओ आर वी एम्स की बात करूँ तो यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर्स मिल जाते हैं ओ आर वी एम्स पे एंड ये auto folding auto adjustable O R V Ms है, काफ़ी अच्छा है। एंड जो ओवरऑल गाड़ी का साइड लुक है ना वो बहुत ज़्यादा पसंद है मेरे को पर्सनली Venue का। अब चलता हूँ गाड़ी के बैक लुक की तरफ। बैक लुक काफ़ी कॉन्ट्रोवर्शियल रहा है इस गाड़ी का, कुछ लोग को पसंद आता है कुछ लोग को नहीं आता है। सो बात कर लेते हैं गाड़ी के बैक लुक की। तो यहाँ पे आपका Hyundai का लोगो मिल जाएगा, नीचे Venue की बैजिंग है, यहाँ SX की बैजिंग है। ऑप्शनल की ऐसे कोई ऐसी बैजिंग नहीं आती है गाड़ी में। यहाँ पे आपको विंडस्क्रीन मिल जाती है, यहाँ पे आपको रियर वाइपर मिल जाता है, ये रियर वॉशर है। ऊपर आपको शार्क फिन एंटीना मिल जाता है एंड स्पॉइलर वगैरह नहीं मिलता है गाड़ी के साथ। टेल लैम्प्स की बात कर लूँ तो यहाँ पे आपको एलईडी टेल लैम्प्स मिल जाते हैं विद पार्किंग लाइट्स। बट जो टेल लैम्प का डिज़ाइन है वो थोड़ा इमर्सिव होता तो गाड़ी पे ज़्यादा सूट करता, बहुत ज़्यादा छोटे टेल लैम्प्स लगते हैं गाड़ी के साथ। यहीं पे पीछे आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं एंड यहाँ पे आपको मिल जाता है गाड़ी का रिवर्स पार्किंग कैमरा। सो ये था गाड़ी का ओवरऑल बैक लुक। अब चलता हूँ गाड़ी के बूट की तरफ एंड दिखाता हूँ आपको गाड़ी का बूट। सो बूट को आपको एक्सेस यहाँ से आप कर सकते हैं बूट को। सो ये ये गो। सो यहाँ पे आपको 350 लीटर्स का बूट स्पेस मिल जाता है, नॉट मैसिव बट इनफ, इस सेगमेंट के हिसाब से बढ़िया है ये बूट साइज। यहाँ पे आपको 60-40 स्प्लिट मिल जाता है एंड यहाँ पे आपको स्पेस सेवर टायर मिल जाता है आपका। सो यहाँ चटाई रख रखी है, हाँ ये है। सो ये आपका 15 इंच का स्टील व्हील है, एक साइज छोटा है तो यहाँ पे कॉस्ट कटिंग डेफिनेटली हुई है। तो ये था गाड़ी का पूरा बूट लुक। अब चलता हूँ मैं गाड़ी के रियर सीट में एंड दिखाता हूँ कैसा है rear seat experience. So let's की। तो सबसे पहले गाड़ी का रियर डोर ओपन कर लेता हूँ एंड डोर का लुक बता देता हूँ। तो यहाँ पे आपको ऑल ब्लैक इंटीरियर्स मिल जाते हैं, कहीं कहीं आपको थोड़ा बहुत लेदर टचेस दिए हुए हैं जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, बट यहाँ पे आपको हार्ड प्लास्टिक्स ही मिलते हैं। यहाँ पे आपको डोर रिलीज मिल जाएगा, लॉक अनलॉक का बटन मिल जाएगा। यहाँ पे आपको आपके पावर विंडो के कंट्रोल्स मिल जाएंगे। डोर बिन में आपकी वन लीटर की बॉटल आ जाएगी, बट उससे ज़्यादा और कुछ नहीं आ सकता, पीछे के डोर बिन छोटे हैं because. यहाँ पे आपको रेयर स्पीकर मिल जाएगा एंड जो एंट्री एंड एग्जिट का पॉइंट है गाड़ी का वो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी वाइड है। बैठ के दिखाता हूँ मैं आपको। सीट मेरे अकॉर्डिंगली एडजस्टेड है। सो, मैं बैठ चुका हूँ Hyundai venue के अंदर and after sitting in this car काफ़ी बढ़िया सा एक बढ़िया सी चीज़ लग रही है, अच्छी सी। आ, ऐसा क्लॉस्ट्रोफोबिक वाला टाइप फील नहीं हो रहा। देख सकते हैं नी रूम अच्छा है, लेग रूम अच्छा है, थाई सपोर्ट अच्छा है एंड हेड रूम तो SUV है तो अच्छा हो गई। पीछे आपको रेयर एसी वेंट्स मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको एक 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट मिल जाता है। आ, यहाँ पे अगर यूएसबी रहता तो ज़्यादा बेटर रहता, जैसे verna में आता है, बट it's okay. यहाँ पे और कंफर्ट एंड कन्वीनियंस की बात करूँ तो आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको एक रियर आर्मरेस्ट मिल जाता है जो काफ़ी सॉलिड एंड टफ फील होता है। आप आराम से अपना हाथ रख के यहाँ पे एक लॉन्ग ड्राइव पे जा सकते हैं, कोई भी इशू नहीं होगा आपको। यहाँ पे पीछे आपको पार्सल ट्रे भी मिल जाती है जो 20 किलो का तक का वेट होल्ड कर सकती है।
एंड बैक सीट से अगर फ्रंट सीट की बात करूँ लुक की तो गाड़ी बहुत ज़्यादा इमर्सिव एंड बहुत ज़्यादा सही लगती है। और वन टच इलेक्ट्रिक सनरूफ इसमें और जान डाल देता है गाड़ी के अंदर। सो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं गाड़ी के फ्रंट लुक की तरफ। सो let's की सो अब मैं आ गया हूँ ड्राइवर साइड डोर के लुक की तरफ एंड ओपन कर लेता हूँ ड्राइवर साइड डोर को। यहाँ पे आपको आपका कीलेस एंट्री का बटन मिल जाता है। ओपन कर लेते हैं ड्राइवर साइड डोर को। सो सेम पीछे जैसी फिनिश है, पूरा ऑल ब्लैक इंटीरियर आता है Venue में। यहाँ पे आपको सिल्वर में आपके डोर हैंडल्स मिल जाएंगे, लॉक अनलॉक का बटन। हाँ, फ्रंट में आपको डिफरेंस ये है कि फ्रंट ट्वीटर आ जाता है, फ्रंट स्पीकर आ जाता है, रियर में आपको सिर्फ एक स्पीकर मिलता है। यहाँ पे भी आपको देख सकते हैं थोड़ा लेदर फिनिश है, बट अगेन यहाँ पे हार्ड प्लास्टिक दिया हुआ है। यहाँ पे ऑल फोर पावर विंडो के कंट्रोल्स हैं, यहाँ पे आपके ओ आर वी एम्स को फोल्ड करने के कंट्रोल्स हैं एंड यहाँ से ओ आर वी एम्स एडजस्ट होते हैं। यहाँ पे विंडो म्यूट करने का स्विच है एंड यहाँ के डोर बेंच में आपकी वन लीटर के बॉटल्स के साथ साथ भी आप कुछ रख सकते हो आराम से। सीट की बात कर लूँ तो यहाँ पे आप हाइट एडजस्टेबल आपको सीट्स मिल जाती हैं एंड जो ओवरऑल सीट का फिनिश है वो भी काफ़ी अच्छा है। अभी अंदर बैठूंगा तो आपको दिखाऊंगा पैसेंजर सीट का। एंड जो हाइट एडजस्टमेंट फीचर है वो सिर्फ ड्राइवर पे आता है, पैसेंजर पे नहीं आता है। चलते हैं गाड़ी के अंदर। सो, सबसे पहले यहाँ के कंट्रोल्स की मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको पुश स्टार्ट स्टॉप बटन मिल जाएगा, ट्रैक्शन कंट्रोल ऑफ करने का बटन मिल जाएगा, यहाँ पे आपको आपका इल्यूमिनेशन मिल जाएगा यहाँ के इल्यूमिनेशन के लिए, यहाँ पे हेडलाइट लेवलर मिल जाएगा। तो यहाँ के कुछ बटन थे जो मैंने कवर कर दिए। यहाँ पे आपको फ्यूल लिड ओपनर मिल जाता है एंड यहाँ पे आपको आपका बोनट ओपनर मिल जाता है। अब मैं गाड़ी के अंदर चलता हूँ एंड दिखाता हूँ आपको। सो, इस गाड़ी में आपको एक थ्री स्पोक का मल्टी फंक्शन स्टीयरिंग व्हील आ जाता है, आप देख सकते हैं। एंड काफ़ी ईजी है, ग्रिप काफ़ी अच्छी है, लेदर रैप्ड आता है। यहाँ पे आपके ऑडियो कंट्रोल्स हैं, यहाँ पे आपके एम आई डी और क्रूज कंट्रोल के फंक्शंस हैं। काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है स्टीयरिंग व्हील यूज़ करने में। Hyundai के स्टीयरिंग्स पता नहीं समहाउ कैसा Hyundai करता है, बट काफ़ी स्मूथ होती है। गियर बॉक्स भी काफ़ी स्मूथ है इस गाड़ी का। यहाँ पे आपको हेडलाइट के फंक्शन मिल जाएंगे, यहाँ पे आपको वाइपर के कंट्रोल्स मिल जाएंगे। गाड़ी को मैं ऑन कर लेता हूँ एंड आपको गाड़ी का एम आई डी भी दिखा देता हूँ। सो, आप देख सकते हैं मैंने गाड़ी को ऑन कर लिया है। सो, बात करते हैं गाड़ी की एम आई डी की, तो ऐसी दिखती है गाड़ी की एम आई डी। यहाँ पे लेफ्ट में आपको टैकोमीटर है, राइट में आपको स्पीडोमीटर है। आ, आपको फ्यूल गेज भी आपका डिजिटल नहीं है, आपका एनालॉग दिया हुआ है। एम आई डी की बात करूँ तो सबसे ऊपर आपको रेंज आ रही है, नीचे आपको टेम्परेचर आ रहा है कितना चली हुई है। यहाँ पे आपको एक डिजिटल स्पीडोमीटर आ रहा है, यहाँ पे आपको एवरेज इकोनॉमी आ रही है जो 19.6 के एम पी एल दे रही है, काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। यहाँ पे थोड़ी बहुत और इन्फॉर्मेशन है। यहाँ पे आपको आपके डोर के, लाइट्स के, सर्विस इंटरवल्स, अदर फीचर्स थोड़े बहुत कंट्रोल्स दिए हुए हैं। सो ये इस गाड़ी का पूरा एम आई डी का कंट्रोल। सो काफ़ी अच्छा एम आई डी दिया हुआ है एंड काफ़ी सिंपलिस्टिक है। आ, आजकल जैसे वो tatanexon वगैरह में नया डिजिटल आ रहा है उससे बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग हो जाता है, ये बहुत ज़्यादा सही है एंड सिंपलिस्टिक है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा ये मुझे। डैशबोर्ड की अगर बात करूं गाड़ी के तो काफ़ी प्रीमियम डैशबोर्ड दिया हुआ है। प्लास्टिक, हार्ड प्लास्टिक है, बट जो मटेरियल क्वालिटी है वो बहुत अच्छी है। इतने साल में, डेढ़ साल में इस गाड़ी में कभी भी मुझे रैटलिंग नॉइज फील नहीं हुई। सो, आप समझ सकते हैं Hyundai ने क्या बिल्ड क्वालिटी यूज करी है। हाँ, अब मैं स्टार्टिंग में बात कर रहा था आपसे इसकी सीट्स की, तो इसमें आपको लेदर सीट्स मिलती हैं, हाफ लेदर फिनिश आप देख सकते हैं। एंड यहाँ पे आपको कुछ अलग टाइप का एक रैक्सिन टाइप का फिनिश मिलता है। सो, काफ़ी कंफर्टेबल सीट कवर्स हैं। जब मैंने गाड़ी ले रहा था मैं तो I was confuse कि अब मैं इसमें लेदर सीट्स कवर लगवाने पड़ेंगे वो, बट उनने मुझे बोला कि सीट कवर मत लगवाना क्योंकि इसका एक एयरबैग सीट में भी आता है। सो एज it is ही रहने देना, तो इसको एज it is रहने दिया और कभी गंदा नहीं हुआ। यहाँ की मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा स्पेस मिल जाता है फ़ोन वगैरह रखने का।
इधर पे आपको ग्लव बॉक्स मिल जाएगा जिसमें अभी अपेरेंटली मास्क रख रखे हैं सारे के सारे हमने। कोरोना है यार भाई। आ, मैं बात कर लेता हूँ सेंटर कंसोल की तो इस गाड़ी में आपको एक एट इंच का टच स्क्रीन पैनल मिल जाता है आप देख सकते हैं। काफ़ी फ्लूइड और काफ़ी स्मूथ है। इसमें आपको सैटेलाइट नेविगेशन भी आता है आप देख सकते हैं। जो इसका क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। इसमें आपको ब्लू लिंक भी मिल जाता है सो वो उसके लिए मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा ब्लू लिंक के लिए। सो आप सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और जब भी वीडियो आएगी तो आप देख पाएंगे। सो ये है ब्लू लिंक का पूरा कमांड फंक्शन एंड इस पर एक डेडिकेटेड वीडियो रहेगा। मैं दिखा देता हूँ आपको इस गाड़ी का रिवर्स पार्किंग कैमरा का डिस्प्ले। सो आप देख सकते हैं ये है गाड़ी का रिवर्स पार्किंग कैमरा का डिस्प्ले, काफी क्रिस्प काफी क्लियर है एंड ये अडेप्टिव गाइडलाइंस के साथ भी आता है। सो उसके लिए गाड़ी को ऑन करना पड़ेगा, अभी ऑफ है गाड़ी। बाकी इसमें आपको सिम मिल जाती है इसके ब्लू लिंक के साथ एंड यहाँ पे आपको तीन और कंट्रोल्स मिल जाएंगे ब्लू लिंक के, आप देख सकते हैं blue link, SOS and emergency stop. So वो भी मैं आपको अपने फुल डिटेल वीडियो में बताऊंगा। यहाँ पे आपको एसी के कंट्रोल्स मिल जाते हैं गाड़ी में। सो जो एसी के कंट्रोल्स हैं वो भी मुझे काफ़ी अच्छे लगते हैं इस गाड़ी के। यहाँ पे बहुत सिंपल डिजाइन दिया हुआ है, यहाँ पे स्क्रीन है, दो नॉब्स हैं, इससे पूरा आपका एसी कंट्रोल होता है, काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पे आपको एक चार्जिंग पॉइंट मिल जाता है, यहाँ पे आपको यूएसबी मिल जाती है, यहाँ पे एक ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट मिल जाता है एंड यहाँ पे आपको वायरलेस चार्जिंग पैड भी मिल जाता है इस गाड़ी के साथ। तो आप देख सकते हैं ऑन हो गया है, बट इसको ज़्यादातर ऑफ ही रखते हैं क्योंकि घर में इतने ज़्यादा फ़ोन है नहीं वायरलेस चार्जर वाले, तो इसको ऑफ ही रखते हैं ज़्यादातर। यहाँ पे आपको मिल जाता है सिक्स स्पीड का manual transmission in diesel variant and काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है समहाउ डीजल इतना ज़्यादा स्मूथ कैसे। मेरे पास दो डीजल गाड़ियाँ, एक सियाज एक ये है, सबसे ज़्यादा स्मूथ ये लगती है, पता नहीं क्या करता है Hyundai अपनी गाड़ियों में। यहाँ पे छोटी सी स्पेस है जहाँ अपनी कीज वगैरह रख सकते हैं। यहाँ पे आपको एयर प्यूरीफायर मिल जाता है गाड़ी में एंड एक और कप होल्डर है, इसको अभी ज़्यादा काम नहीं आता, ऐसे ही पड़ा रहता है तो यूजलेस फीचर ही बोलूँगा। यहाँ पे आर्मरेस्ट आपको स्लाइडेबल मिल जाता है, ये काफ़ी यूजफुल फीचर है। एंड जो स्टोरेज है आर्मरेस्ट में वो भी काफ़ी अच्छी खासी है, मतलब डिसेंट सी है, हो जाता है काम, इससे दिक्कत नहीं नहीं आती है दिक्कत। अब मैं गाड़ी के एक और जो फीचर बहुत लोग को पसंद आता है, बहुत लगता है कि बहुत यूजफुल है, बट वो नहीं है, बट दिखाना तो पड़ेगा। सो इस गाड़ी में आपको वन टच इलेक्ट्रिक सनरूफ मिल जाता है, मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ। सो वल्ला here you go. सो ये है सनरूफ का पूरा ओपनिंग। सो बहुत ज़्यादा वाइड ओपनिंग नहीं है इसकी, छोटा सनरूफ है, बट ऐसे ही कभी बारिश वारिश में ऐसा खोल के चला लो, मज़ा आ जाता है और क्या, ज़्यादा कुछ नहीं होता। मैं बात कर लेता हूँ इस गाड़ी के और थोड़े बहुत चीज़ों की। तो यहाँ पे आपको सन सनवाइजर्स दिए हुए हैं। पैसेंजर साइड सनवाइजर में आपको एक वैनिटी मिरर भी मिल जाता है। यहाँ पे आपको रीडिंग लैम्प्स मिल जाते हैं जो कि आपको हेलोजन में दिया हुए हैं। यहाँ पे आपको जो I R V M है वो ऑटो डिमिंग नहीं आता है, वो मैनुअल आता है। तो ये साढ़े बारह लाख के प्राइस पॉइंट में ये मुझे एक कमी लगी कि इसको भी ऑटोमेटिक कर ही देते। सो गाड़ी बहुत प्रीमियम है, बहुत अच्छी है। सो ये था हमारी Hyundai venue का full detail walk around review. चलता हूँ गाड़ी के बाहर एंड आपको एक बार सो ये था हमारा Hyundai venue का पूरा detail walk around review. Hope आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कर देना चैनल को, कमेंट करना, लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। सो ये था हमारा आज का वीडियो एंड चैनल पे बने रहो और वीडियोस लेके आऊँगा। आप शोरूम्स भी ओपन हो रहे हैं तो कंटेंट भी मिलना चालू हो जाएगा। सो ये था हमारा आज video. Thank you for watching Torqueshift. Please subscribe to my channel, like my videos, comment down below and share this videos to your friends and the family. Thank you for watching Torqueshift.